गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स अगर आप भी चाते हो उनिवस्टी से पीएशडी करना तो देखो कई दिन हो चुके हैं फोम निकले हुए लेकिन जो इसकी पीएशडी के रिगार्डिंग न्यू नोटिस आया है कि क्योंकि इसकी जू लास्ट एट है वो हमारी हो चुकी थी खतम तो फिर भी कई कैंडिडेट्स रह गए थे अपलाई करने के लिए तो जो डेट है वो एक्स्टेंड कर दी गई है और क्या डेट रखी गई है यह हम जानेंगे इस वीडियो में तो यह नोटिस डला हुआ है पब्लिक नोटिस उसे पहले अगर आपको इसका पता नही था कि वही पिएशडी के फोर्म निकले हुए है तो अभी भी आप लेट नहीं हुए हो अगर आप चाते हो इगनु युनिवरस्टी से पिएशडी करना तो आप अपलाई कर सकते हो और रही बात कि कई कैंडेट्स यह पूछ रहे थे कि मैं इसकी वैलू तो होगी पिएशडी करवाना स्टार्ट कर दिया है इनके पार्ट टाइम और दोनों टाइप्स की जो है वैकेंसी निकलती है तो देखते हैं इसके रिलेट्विट नॉटिफिकेशन क्या आया हुआ हुआ है यह जी नॉटिस हमने डाउनलोड कर लिया है तो देखो पब्लिक नॉट नॉटिस ये नॉटिस बाइस दिसमबर को रिलीज किया गया है इगनुट पी एचडी तो कॉंटिनुएशन तो पॉब्लिक नॉटिस डेट रिगार्डिंग देखते हैं तो हैस बीन एक्स्टेंडड फ्रों 22 दिसमबर तो 31 दिसमबर यानि कि जो अब आपकी पहले क्या थ लेट थी अब उसको बढ़ाकर 31 दिसमबर कर दिया गया है निकि 31 दिसमबर तक आप अप्लाइए कर सकते हो लास्ट एक्स्टेंड अप्टू 30 दिसमबर अप्टू 1150 पीम और एप्लिकेशन जो फीस की जो पेमेंट की है उनलाइन वो सिर्फ 31 दिसमबर है वैसे अप्लिके इन को कर सकते हो तो एक्जाम डेट जो है रिवाइस की गई है यह आपको इगनू.at the rate nta.ac.in की साइट पर मिल जाएगा और nta.ac की इसी साइट पर आपको यह फोम का अप्लिकेशन फोम मिल जाएगा जहां पर आपको प्येश्टी का फोम करना है तो एक अच्छी उनिवस से प्येश्टी करते हो तो 100% value होगी उसकी तो बगैर घवराए और बगैर किसी सोच के अगर आप चाहते हो और आपके पास बढ़ता है तो आप ज़रूर किजिएगा thank you so much and please share and subscribe my channel thank you